तो हाई गाईज वेलकम बैक तो आर चानल तो टुड़े वी विल डिसकस अबाउट एरे ओपरेशन कि क्या क्या ओपरेशन हम अपने एरे में कर सकते हैं तो तीन ओपरेशन हैं जो हम एरे में कर सकते हैं ट्रैवर्सल, इंसर्शन, डिलीशन वैसे तो सर्चिंग और सॉर्टिंग भी है पर वो अभी हम यहाँ पर डिसकस नहीं कर रहे हैं क्योंकि सर्चिंग और सॉर्टिंग अमारे डेटा स्ट्रक्चर में एक पूरी यूनिट है जो हम अपने अपकमिंग विडियो में कवर करें गे उसको पढ़ने के लिए स्टे तूंड विधास सबसे पहले हम ट्रैवर्सल का मतलब क्या होता है सारे एलिमेंट्स को एक्जाट्टी वन टाइम विजिट करना ट्रैवर्सल कहलाता है अगर हम किसी एरे की बात कर रहे हैं तो ऐरे में जितने भी elements present हैं उन सब को output window में एक बार display कराना traversal कहराता है उसी को हम कहते हैं traversal of array so array traversal के लिए हमने यहाँ पर पूरा program प्लिक रखा है तो आईए देखते हैं तो सबसे पहले हमने यहाँ पर array declare किया है और वो सारे variables declare किये हैं जो हम यहाँ प्रोग्राम में यूज करने जा रहे हैं और हाँ अगर आपको array का introduction वीडियो चाहिए तो वो भी हमारे चैनल पर available है so please do check it out हम उसका link description box में दे देंगे तो वहाँ से आप लोग please उसको access कर लीजेगा so यहाँ पर हमने पहले तो user से array का size मांगा कि वो कितना element एंटर कराना चाहरा है फिर हमने scanf यूज किया user से input लेने के लिए फिर हमने यहाँ पर elements एंटर कराने के लिए हमने यहाँ पर एक for loop यूज किया है for loop इसलिए यूज किया है क्योंकि user जितना size देगा उतने ही element उसको enter कराने होंगे तो इसलिए हमने यहाँ पे एक i variable लिया है जो कि हमने 0 से start करके size-1 तक चलाया है size-1 तक इसलिए चलाया है कि for instance user ने size डाला 6 तो indexing हमारी शुरू होगी 0 से 0, 1, 2, 3, 4, 5 तक जाएगा अगर हम यहाँ पे less equal n करते तो हमें यहाँ पे i0 से नहीं 1 से चलाना पड़ता तब हम यहाँ पे less equal n लिख सकते थे इसलिए हमने यहाँ पे i0 से लेके less than n तक चलाया है फिर हमने यहाँ पे user से input लेने के लिए scanf का use किया है फिर जैसे अगर user ने size 6 डाला तो जैसे हमारा i6 होगा तो 6 less than 6 false हो जाएगा तो हमारा control जो है for loop से बाहर आ जाएगा अब user ने सारे elements enter करा दिये अब user को सारे elements display कराना है तो display कराने के लिए भी वो एक for loop चलाएगा for loop चलाएगा i0 से लेके i less than n तक बही चीज क्योंकि उसने जित्ती भी size डाली होगी जीरो से चला है तो a size minus 1 तक ही चलेगा और यहाँ पे हमने printf इसलिए यूज किया है क्योंकि यहाँ पे हम user से input नहीं ले रहे हैं यहाँ पे हमको सारे elements को display कराना है इसलिए हमने यहाँ पे printf statement का use किया है तो यह हमारा पूरा program है traversal of array का इससे हम अपने पूरे array को traverse कर सकते हैं फिर हमारे पास आता है insertion insertion हम किसी भी position पे कोई भी element को insert कराने के लिए हमने यहाँ पे पूरा program लिख रखका है आप कहीं भी at the very first of the array आप element enter करा सकते हैं किसी भी specific position पे आप element insert करा सकते हैं या array के last बे आप element insert करा सकते हैं अब second operation है हमारे पास insertion का तो insertion का भी पूरा program पूरा code हमने लिखा है सबसे पहले तो हमें array declare करेंगे फिर वो सारे variables declare करेंगे जो हमको अपने program में use करना है user से size मांगेंगे कि वो कितने elements एंटर कराना चाहरा है scanf हमने use किया है user से input लेने के लिए फिर हमने यहाँ पे एक if statement लिखा है if n is greater than 20 n मतलब की size अगर मान लीजे user ने size 20 से ज़ादा डाल दिया मान लीजे 25 डाल दिया तो 25 elements तो हम insert करा नहीं सकते हैं क्योंकि हमारे array का size fix है और उसको एक बार हमने यहाँ पे fix कर दिया तो मुसको run time पे change नहीं कर सकते हैं अगर user ने size 20 से ज़ादा डाल दिया तो वो क्या हो जाएगी overflow condition हो जाएगी इसलिए हमने यहाँ पे एक printf statement लगा दिया है overflow अगर वो 20 से कम डालता है size तो elements enter कराएंगे user से फिर वही चीज जो हमने traversal में की थी कि for loop चलाएंगे i0 से less than n तब user से सारे elements एंटर कराएंगे फिर हम उससे पूछेंगे कि कौन सा element वो insert करना चाहरा है user से input लेंगे फिर किस position पे enter कराना चाहरा है वो position हम user से मांगेंगे फिर हम logic लिखेंगे सबसे पहले तो मान लीजे हमको second index पे enter कराना है position हमारा हो जाएगा 1,2,3,4 और indexing हमारी क्या हो जाएगी 0,1,2,3 मान लीजे हमको second index पे या third position पे हमें कोई element insert कराना है मान लीजे हमको 10 insert कराना है third position पे तो index क्या हो जाएगी 2 तो position हो गई हमारे पास third position पे हमको 10 insert कराना है यहाँ पे 10 insert कराने के लिए सबसे पहले तो हमें क्या करना पड़ेगा 2 को इधर shift करना पड़ेगा 1 को इस position पे shift करना पड़ेगा तब ही यह जगे खाली होगी और तब भी हम यहाँ पे 10 को insert करा सकते है तो हमने logic क्या लिख रखा है हमने fall loop लगाया है i हमने शुरू किया n-1 से n-1 n क्या हमारे पास size of array तो size हमारे पास मान लीजे हम इसी array को ले रहे हैं तो size इसका है 4 तो 4-1 कितना होगा 3 i है हमारे पास 3 i greater equal position minus 1 position हमारे पास 3 तो 3-1 कितना होगया 2 तो i greater equal 2 है 3 greater equal 2 है हाँ है तो हम इसके अंदर गए a of i plus 1 a of i plus 1 का मतलब i plus 1 मतलब 3 plus 1 4 is equal to a of i a of i मतलब a of 3 मतलब कि 3rd index पे जो value है वो 4th index पे आ जाए मतलब अगर हम यहां पे एक array बनाते हैं 9,6,1,2 तो यह 4th index पे 3rd index वाली value आ जाए मतलब 3rd index पे हमारे पास क्या था 2 था 2 हमारे पास यहां shift हो जाए तो यह जगे empty हो जाएगी तो यह हुआ फिर i decrement हो तो i 3 था 3 से decrement होगे कित्ती हो जाए 2 हो जाए और 2 greater equal position minus 1 कितना है position minus 1 मतलब 2 तो 2 greater equal 2 है हाँ है तो फिर से a of i plus 1 a of i plus 1 मतलब कि कितना a of 2 plus 1 3 is equal to a of i a of i का मतलब a of 2 मतलब कि अब second index पे जो value है वो third index पे shift हो जाए मतलब कि 1 किदर shift हो जाए 1 third index पे shift हो जाए तो हमारी ये जगे खाली हो जाएगी अब फिर से i decrement हुआ तो i कितना हो गया 2 से decrement होके 1 हो गया 1 greater equal position minus 1 position minus 1 मतलब कि कितना 2 अब 1 greater equal 2 है नहीं है तो control हमारा इस fall loop से बाहर आ जाएगा अब ये कह रहा है a of position minus 1 is equal to num a of position minus 1 का मतलब a of position minus 1 position हमारे पास थी 3 तो 3 minus 1 2 a of 2 equal to num num हमें insert करना था 10 तो second index पे हम क्या store कर दें 10 insert कर दें तो ये हमारा हो गया हमने 10 insert कर दिया अब हमने insert तो कर दिया अब हमको display कराना है तो display कराने के लिए हम क्या करेंगे array traversal का logic apply करेंगे तो array traversal कैसे करेंगे जैसे हमने previously हमने discuss किया fall loop लगाएंगे i0 से यहाँ पे हमने less equal n चलाया है क्योंकि जब हमने एक element अपने array में insert कर दिया तो हमारे array की size भी तो बढ़ जाएगी कित्ती हो जाएगी previously हमारे array की size थी 4 1,2,3,4 अब हमने जब एक नया element यहाँ पे insert कर दिया तो कितनी हो गई 1,2,3,4,5 तो इसलिए हमने यहाँ पे जब for loop चलाया है तो 0 से less equal n तक चलाया है less equal n मतलब की n हमने कितना डाला था n हमने 4 डाला था क्योंकि हमारे array की size की थी 4 थी तो जब हम for loop चलायेंगे तो हम 0 से 4 तक चलायेंगे क्योंकि यहाँ पे हमने एक element और insert कर दिया तो हमारे array की size भी बढ़ गई है तो इसलिए हमने यहाँ पे i0 से less equal n तक चलाया है और हमने यहाँ पे अपने array elements को प्रिंट करा दिया है तो इस तरीके से हम array में elements को insert करते हैं तो यह हमारे पास पूरा code है insertion in array का यहां तक तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो please do like it, share it and subscribe to our channel Thank you